हे दोस्तों वापिस स्वागए था आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर आज मैं एक बहुत ही खास टॉपिक लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ आज मैं आपको पेंडेमिक, एपिडेमिक और इंडेमिक जैसे शब्दों में क्या अंतर है ये बताऊंगा ब्लैक फंगस म्यूकर माइकोसिस को लेकर देश की चिंता बढ़ते जा रही है पहले से हम कोविड की मार जहेल रहे हैं उपर से एक नई बिमारी है इसके बढ़ते मामलों को देखते हुए राजस्थान सरकार ने सबसे पहले से महामारी घोशित क्या है वरतमान में राजस्थान में इसके 700 से अधिक मामले आ चुके हैं सरकार ने इस बिमारी को महामारी घोशित करते हुए अधिसूचना जारी कर दी है किसी बिमारी को महामारी घोशित करने का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि उसे treatment के लिए ज्यादा attention दिया जाता है जब किसी बिमारी को महामारी घोशित किया जाता है तो उसके रोक थाम के लिए बहुत सारे उपाई किया जाते हैं सरकार और परशाशन अलेर्ट हो जाती है ताकि किसी भी तरह इस बिमारी को रोका जाए जिसे वो महमारी घोशित किया गया है जब भी कोई बिमारी देश के किसी इलाके से निकल कर पूरे राज या पूरे देश को परवावित करता है तो इसे महामारी घोशित करने का अधिकार राजसरकार और किंद सरकार को भी है अगर कोई बिमारी राश्टिरिया स्तर पर असर दिखाती है यानि पुरे देश में वो फैल चुका है तो किंद सरकार की तरफ से महामारी घोशित क्या जाता है किसी भी बिमारी को महमारी घोशित करने से पहले ये देखा जाता है कि उसकी संकर्मन की रफ्तार कितनी है और उससे कितनी ज्यादा मौत हो रही है। डर आ जाता है और अफरातफरी मचनी की भी संभावना होती है लोग उस राज से प्लाइन करना शुरू कर जाते हैं जिससे संकर्मन बढ़ने की और भी संभावना बढ़ जाती है महमारी घोशित करने के बाद राज और देश पूरी तरह से एलर्ट पर आ जाता है और बिमारी की रोख थाम की कोशिशों में तेजी आ जाती है महमारी घोशित करने के बाद बिमारी की रोख थाम और उसके परकार को जानने के लिए रिसर्च की जाती है इसको लेकर लोगों में जागरुकता बढ़ाई जाती है इसकी रोक थाम के सबी इहतियाती कदम उठाए जाते हैं आपको याद होगा मास्क वेर करना और सेनिटाइजर जैसे चीजों से लोगों को जागरुक कराया गया और लोगों से इस्टेटली ये पालन करवाया गया इसी तरह किसी बिमारी को जब महामारी घोशित क्या जाता है तो उससे जुड़े हुए रोक थाम कराया जाते हैं उससे जुड़े लोगों को जागरुक क्या जाता है ताकि जल्दी से जल्दी हम बिमारी को रोक सकें आपको याद होगा कि कोरोना वाइरस को महामारी घोशित करने से पहले फरवरी 2020 में WHU के तरफ से ये कहा गया था कि इसका संकरवन तेजी से बढ़ रहा है लेकिन अभी इसे वैश्विक महामारी घोशित नहीं क्या जा सकता ऐसा इसले क्योंकि उस वक्त तक यानि फरवरी 2020 तक दूसरे देशों में कोरोना वाइरस के फैलने के एविडेंस नहीं आये थे लेकिन मार्च 2020 में जब कोरोना वाइरस पूरी दुनिया में फैल चुका तब इसको महामारी घोशित किया गया चलिए अब मैं आपको आउटब्रेक, पेंडेमिक, एपिडेमिक और एंडेमिक जैसे शब्दों में अंतर बताता हूँ परकोप या आउटब्रेक क्या है? जब किसी छेतर में अपेक्षा से अधीक बिमारी के मामले दर्ज किया जाते हैं तो इसे परकोप घोशित क्या जाता है? यानि इसे आउटब्रेक कहा जाता है किसी पार्टिकुलर बिमारी का जिस तरह वोहान में पहले कॉरोना वारश हुआ था, तो वहां हम कहते थे कॉरोना वारश आउड्डेक हुआ है वोहान में, लेकिन जब वोहान से बढ़कर वो पूरी चाइना, और चाइना से बढ़कर वो पूरी दुनिया में फैला, तब इसे pandemic कहा जाने लगा इस तरह किसी भी विमारी का पहला जो phase है वो out break होता है चलिए अब मैं आपको endemic शब्द का मतलब बताता हूँ endemic rogue या एक ऐसा परकोप है जो एक निश्चित छेतर या एक आबादी को परभवित करता है चिकन फोक्स को एक endemic rogue की शरीनी में रखा गया है क्योंकि ये जियादतर यूथ में होता है ये एक इस्थिर रोग है जो किसी खास छेतर में बना हुआ रहता है और कभी नहीं जाता इसलिए इसे endemic rogue कहते हैं next शब्द हमारा epidemic ये एक ऐसा रोग या संकर्मन होता है जो बड़ी आबादी के बीच तेजी से फैलता है इसमें रोग समान रूप से दो सब्ता या उससे कम समय में भी फैलने लगता है ये रोग दूसरे पर करके disasters का परिनाम भी हो सकता है जैसे flood आ गया, drought आ गयी कोई earthquake या तुफान आ गया उसके परिनाम सोरूप ये बीमारी हो सकती है अब हमारा next सब्द है pandemic जो highest phase होता है किसी भी बीमारी का जो किसी छोटे से छेतर से शुरू होकर पुरी दुनिया में फैल जाता है इसमें कम समय में अधीक लोग संकर्मित होते हैं एपिडेमिक के तुल्ला में pandemic अधीक मोतों का कारण बनता है pandemic को वैश्विक महामारी कहते हैं और वैश्विक महामारी घोशित करने का काम WHO के परमुक को है जिस तरह coronavirus को मार्च 2020 में WHO के डारेक्टर जेनरल ने ही वैश्विक महामारी घोशित किया था तब जब यह virus पूरी दुनिया में फैल चुका था endemic, epidemic, pandemic और outbreak को इस तरह से समझा जा सकता है endemic निर्धारित समय में किसी विशेज छेतर या समूदाई में फैलने वाला outbreak है जबकि epidemic बड़े छेतर में यानि पूरे देश में फैलने वाला संकरामक रोग है coronavirus संकरमन जब तक वोहान तक्सिमित था तब यह outbreak था जब यह चीन के अंशहरों में फैल गया तब यह epidemic बन गया और जब यह virus पूरे दुनिया में फैल गया तब इसे pandemic कहा जाने लगा मैं उमीद करता हूँ कि आपको इन सारे शब्दों का मतलब पता चलिया होगा और किस तरह किसी एक बिमारी का odd break यानि phase 1 से शुरू होकर last phase जो pandemic तक का होता है वो भी आपको समझ में आ गया होगा और phase के according ही किसी बिमारी की intensity का पता चलता है कि वो कितना ज्यादा घातक साबित हो रहा है